इसी के साथ अब कारिक्रम के अगले पड़ाव की तरफ चलते हैं योगा अभ्यास तो आप लगातार हमें कराई रहे थे बता रहे हैं कि किस तरह से प्राणयाम भी हमारी तमाम बिमारियों को दूर कर सकते हैं चोटे चोटे बदलाव कौन से हैं जो करने की जरूरत है अब आप दर्शकों को कौन सा आयूर्वेदिक नुस्खा बताने वाले हैं जो ब्लड सर्कुलेशन को नॉर्मल रखे विस्तार से बताईए और स्वामी चे आपकी इजास्वत हो तो जल्दी से क्या कल का कारिक्रम तब तक हम बता दें तो देखो लेलो लेलो कल का लेलो में तब तक टेमाटर का जूस बना के तयार रखता हूँ बड़ा मज़ेदार होता है यह थी तो कंधे पीट के भैंका डर्ट से अगर आप हैं परेशान और गर्दन में अकडन है तो इसका क्या है इलाज स्वॉंडलाइटिस से आने लगे चक्र खतरनाग सर्वाइकल से कैसे पाए निजात यो गुरु स्वामी रामदेव की स्पाइन थेरेपी मस्बूत करेगी आपकी रीड की हड़ी तो कल सुभे 7 बच कर 56 मिनट पर जरूर हमारे साथ जुड़िएगा गर्दन में अकडन, शरीर की जकडन, सर्वाइकल की परेशानी, सब कुछ कल दूर होगी स्वामी जी तना स्वादिष्टा है, लोग फ्रेस्टीजे निपीते, सब पैक्ड फूट खाते, टमाटर का जूस, जो पिएगा उसको जिंदिगे में कभी प्रोस्टेट की प्रब्लम नहीं होगी, पेट में केड़े नहीं होगी, इंडाइजेसन नहीं होगा, खोन की कमी नहीं होगी यह तो अप्रतिम है, ऐसा लगता है जिससे बस आनंदी आनंद की बरसा हो रही है, लोगी का, अब लोगी अकेला ना पिले जाए तो लोगी खीरा उटमाटर, तिनू का जूस पीलो, यह तो जूस की बात हुई, यह हाइपरटेंशन के लिए हाट के लिए बोड़ी को परदस है, तुम भी पीले ना भेंज, मस्त रहेगी एक जब, भाई साब, पेट कम हो जाएगा, आप भी इस पर देंगा, बड़ा जापरदस है, यह नीम के पत्ते पूरे शरीर को के अंदर के जहर को निकाल देते हैं, सारे शरी को डिटोक्स कर देते हैं, गोधन और के सा दाते और तुलसी तो संजीव नी है, इसको खा लिया, तो कभी भी जिंदिगे में कैंसर नहीं होगा, कभी अस्तमा कफकोड की समस्य नहीं होगी, और अभी तो आचारी जी का जर्म दीवस आ रहा है न, तो घर घर में हम तुलसी, नीम, हल्दी, अलवेरा, यह सब लगाने हर वक्त, हर जगे, डाउनलोड करने के लिए सर्च करें, इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर